हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी से Methi paratha की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा और खस्ता भी बहुत रहेगा और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो चलिए फटाफट इसकी रेसिपी देख लेते हैं। तो पराठा बनाने से पहले हम एक पेस्ट रेडी करेंगे, तो चलिए फटाफट पेस्ट रेडी कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम वन इंच अदरक लेंगे। अदरक को अच्छे से हमने क्लीन कर लिया है और इसके बाद लहसुन लेंगे। यहाँ पे हमने 10 से 11 लहसुन लिया है और अब हरी मिर्च लेंगे। यहाँ पे हमने दो से तीन हरी मिर्च ली है और हरी मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इसका अच्छे से हम पेस्ट रेडी कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इस पेस्ट को मिक्सी जार में भी तैयार कर सकते हैं। अब पराठे के लिए हम आटा लगाएंगे। तो सबसे पहले दो कप हम गेहूं का आटा ले लेंगे और आटे में मेथी की पत्ती भी डालेंगे। तो सबसे पहले मेथी की पत्तियां हमने निकाल ली है, अच्छे से इसको क्लीन कर लिया है, बारीक बारीक कट कर लिया है। मेथी की पत्ती हम दो कप ले रहे हैं और इसके बाद हाफ स्पून अजवाइन डालेंगे। इसके बाद अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का जो हमने पेस्ट रेडी किया था उसको भी डाल देंगे। Half spoon red chilli powder, one spoon नमक। नमक आप स्वाद अनुसार भी ले सकते हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। अगर ये पराठा बच्चों के लिए बना रहे हैं तो रेड चिली पाउडर आप स्किप कर दीजिएगा। जब आटा हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद आटे में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से इसका आटा हमको गूंथना है। अब आटा में सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं। चलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छे से हम आटा गूंथ लेते हैं। जैसे रोटी और पराठे का आटा हम गूंथते हैं, आटा हमको उसी तरीके से रेडी करना है। अब आटा हमारा रेडी हो चुका है। चलिए फटाफट इसको हम साइड में रख देते हैं और अब तुरंत पराठा बेलने की हम तैयारी करते हैं। आटा गूंथने के बाद हमको आटा रेस्ट पे नहीं रखना है, क्योंकि आटा में हमने नमक डाला था, इसीलिए आटा हमारा गीला हो सकता है। अगर हमको छोटे-छोटे पराठा बनाना है तो आप छोटे-छोटे लोइयां लीजिए, अगर बड़ा रखना है तो बड़ी-बड़ी लोइयां आप ले सकते हैं। और लोई को अच्छे से फ्लैट कर लेंगे, उस पर सूखा आटा लगाएंगे और फटाफट उसका पराठा हम बेल लेंगे। अब पराठा हमने बेल के रेडी कर लिया है। चलिए पराठे को अब हम सेक लेते हैं। सबसे पहले हम तवा चढ़ा देंगे। जब तवा हमारा अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद पराठा हम डाल देंगे और इसके बाद दोनों साइड से पराठे में घी या तेल लगा के या रिफाइंड ऑयल भी लगा सकते हैं। इसे अच्छे से हम सेक लेंगे। यहाँ पे हम मस्टर्ड ऑयल लगा रहे हैं पराठों में और पराठे को दबा दबा के दोनों साइड से हम अच्छे से सेक लेंगे। अगर आपने अभी तक kitchen lab with Anamika को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। प्लीज़ आप सभी इस रेसिपी से Methi paratha ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपका Methi paratha कैसा बना था। तो पराठा हमारा बहुत ही खस्ता और फटाफट रेडी हो चुका है और इसी तरीके से बाकी पराठा भी बना लेंगे। तो चलिए फटाफट इसकी हम प्लेटिंग करके देख लेते हैं। तो पराठे को हमने अच्छे से फोल्ड कर दिया है, प्लेट में लगा लेंगे और इस पराठे को हम आम के अचार के साथ सर्व कर रहे हैं। आप पराठे को सब्जी के साथ या चटनी के साथ, अचार के साथ सर्व कर सकते हैं। और आप इस पराठा को सुबह-सुबह नाश्ते में बना के दे सकते हैं या बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Bye.